बच्चों, वर्षों पुराना रायपुर का जयस्तंभ चौक अब कुछ इस तरह से दिखाई देने लगा है। दोनों ओर चौड़ी-चौड़ी और सपाट सड़कें बन गई हैं। सड़कों के किनारे बड़ी-बड़ी दुकानें हैं, जिससे यहाँ पर लोगों की भीड़भाड़ और मोटर वाहनों की आवाजाही भी बढ़ गई है। छोटी दुकानों की जगह अब बड़े-बड़े शॉपिंग कॉम्प्लेक्स और व्यावसायिक परिसर बन गए हैं। बच्चों, बात अगर हम यातायात की करें तो रायपुर शहर में सभी यातायात, चाहे वह सड़क यातायात हो, रेल यातायात हो या वायु यातायात, सभी क्षेत्रों में महत्वपूर्ण विकास हुए हैं। रेल यातायात की अगर हम बात करें तो रायपुर का वर्षों पुराना रेलवे स्टेशन अब कुछ इस तरह से दिखाई देने लगा है। रायपुर का यह रेलवे स्टेशन अब आधुनिक तकनीकों से तथा सर्व सुविधायुक्त हो गया है और पहले की अपेक्षा अब बहुत अधिक ट्रेनों की आवाजाही और ठहराव भी होने लगा है। अगर हम सड़क यातायात की बात करें तो पुरानी कटी-पटी सड़कों की जगह अब चौड़ी और सपाट सड़कें बन गई हैं। रायपुर शहर अब सड़कों के माध्यम से गांव से भी जुड़ गया है। शंकर नगर को घड़ी चौक से जोड़ने वाला ये गौरव पथ न केवल यातायात का साधन है, बल्कि यहाँ से होकर जाने वाले हर व्यक्ति के लिए आकर्षण का केंद्र भी बना हुआ है। इसी तरह शहर के भीड़-भाड़ को नियंत्रित करने के लिए शहर के बाहर रिंग रोड का निर्माण भी किया जा रहा है।